इस पिक्चर में दिखाई दे रहा फ्लावर बायोलॉजिकली एक फ्लावर न होकर फूलों का एक गुच्छा है, means it is a group of flower. It indicate head और Capitulum Inflorescence. इस तरह के इन्फ्लोरेसेंस में दो तरह के फ्लावर देखने को मिलेंगे। साइड के कॉर्नर्स के फ्लावर को हम रे फ्लावर या रे फ्लोरेट के नाम से जानते हैं, जबकि सेंटर के फ्लावर को हम डिस्क फ्लोरेट या डिस्क फ्लावर के नाम से जानते हैं। रे फ्लोरेट में केवल फीमेल सेक्स ऑर्गन प्रेजेंट है, जबकि डिस्क फ्लोरेट में मेल एंड फीमेल दोनों ही सेक्स ऑर्गन प्रेजेंट रहते हैं। इस तरह का इन्फ्लोरेसेंस हमें प्लांट की लार्जेस्ट फैमिली एस्ट्रेसी में देखने को मिलता है।